हाँ जी, राम राम जी, क्या हाल चाल आपके? उम्मीद करता हूँ आप और आपका परिवार ठीक ठाक होगा। दोस्तों CTET 2022 के बारे में एक लेटेस्ट अपडेट आई है, बहुत ज़रूरी इन्फॉर्मेशन है और बहुत इम्पोर्टेंट न्यूज़ है, गुड न्यूज़ है। यदि आप जाना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। और दोस्तों, यदि आपने अभी तक Knowledge TV DESI TAAU YouTube channel को SUBSCRIBE नहीं किया है तो आप SUBSCRIBE कर लीजिए ताकि आपको सही समय पर सही अपडेट मिलती रहे। वीडियो को LIKE नहीं किया है तो LIKE कर दीजिएगा, आपका एक LIKE मुझे नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचाने के लिए प्रेरित करेगा। दोस्तों, ये इन्फॉर्मेशन आपकी दो या तीन दिन पहले आई थी और उस टाइम पे आ, मैं किसी और काम में बिजी था। सीईटी क्वालिफाई करवाने के लेकर मैं लेटर वेटर का जो प्रोसेस है वो कंप्लीट कर रहा था। तो, तो दोस्तों, जो अपडेट आई है वो आज मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। बार बार COMMENT आते हैं कि CTET 2022 का एग्ज़ाम कब होगा, कब फॉर्म भरे जाएंगे। तो दोस्तों, आपके लिए वो जो सीटेट की एग्ज़ाम डेट है ना वो घोषित हो गई है। नो, जो नोटिस है ऑफिशियल वेबसाइट पे आ गया है, ठीक है। तो इसके लिए हमें करना क्या पड़ेगा दोस्तों, सीटेट की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो हमें उस साइट पे जाना पड़ेगा, क्योंकि ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन वहीं पे मिलेगी हमें, ठीक है। तो सीटेट की ऑफिशियल वेबसाइट दोस्तों ये है। तो यहाँ पे हम क्लिक करके सीटेट की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पे चले जाते हैं, केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा। और दोस्तों ये पता है आपको, जैसे भाई आपकी केंद्र सरकार में कोई भर्ती निकलेगी तो वहाँ पे सीटेट की ज़रूरत पड़ेगी। टीचर की भर्ती की बात कर रहा हूँ मैं, एनवीएस में, केवीएस में, ठीक है। तो सीटेट मांगा जाता है वहाँ पे। तो यहाँ पर दोस्तों देखेंगे पब्लिक नोटिस चौदह सात का ये नोटिस है, तो इसको ओपन कर लेते हैं। नोटिस हमारा डाउनलोड हो गया है और ओपन हो गया है। तो यहाँ पर क्या लिखा गया है दोस्तों कि sixteenth edition of central central teacher eligibility test test in CBT computer based test. एक तो आपका ये भाई कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, सीटेट का जो एग्ज़ाम होगा ये ऑनलाइन होगा कंप्यूटर पर, ठीक है। और मोड इन दिसंबर 2022, तो दिसंबर 2022 में ये कंडक्ट कराया जाएगा। एग्ज़ाम डेट है वो आपकी एग्जैक्ट जो एग्ज़ाम डेट है वो आपकी बाद में बताई जाएगी, ठीक है। अभी क्या बताई ना कि दिसंबर में हम एग्ज़ाम ले लेंगे, दिसंबर के महीने में। The test will be conducted in twenty language throughout the country. तो 20 लैंग्वेज में, 20 भाषाओं में आपका ये एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाएगा। और जो डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन है वो आप सीटेट की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी बहुत जल्दी, ठीक है। बहुत जल्दी दोस्तों इसके जो फॉर्म है ना वो स्टार्ट होने वाले हैं। हो सकता है 10-15 दिन में ही क्या हुए आपका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो आ जाए। यदि हम फॉर्म भरने की फ़ीस की बात करें तो यहाँ पर देखिए जनरल और ओबीसी कैटेगरी, यदि हम एक पेपर अप्लाई करेंगे तो हज़ार रुपये फ़ीस, यदि हम दोनों पेपर अप्लाई करें कोई कैंडिडेट तो बारह सौ रुपये फ़ीस है। एस सी एस टी है कोई फिजिकल हैंडीकैप पर्सन है उसकी एक पेपर की 500 है, दोनों अप्लाई करेगा तो छः सौ रुपये फीस है, ठीक है। तो ये आपकी फ़ीस रहेगी। सी टेट का एग्ज़ाम कब होगा? सी टेट का एग्ज़ाम आपका दिसंबर 2022 में होगा। दोस्तों सी टेट का मतलब क्या है? सेंट्रल टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट, ठीक है। और सी ई टी का क्या मतलब है दोस्तों? कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट, ठीक है। तो जब ये एलिजिबिलिटी टेस्ट और सी टेट, ये एलिजिबिलिटी टेस्ट जो सी टेट है, ये केवल साठ प्रतिशत पे क्वालिफाई करना है, क्वालिफाई ओनली। तो ये एलिजिबिलिटी टेस्ट जो हरियाणा सरकार ने निकाला, ये केवल क्वालिफाई क्यों नहीं है किसी परसेंटेज पर? यदि आपकी जो भी राय है आप कमेंट बॉक्स में बता देना। बाकी सी टेट के बारे में इन्फॉर्मेशन देखिए, सी टेट का एग्जाम दिसंबर 2022 में होगा, फॉर्म आपके 15-20 दिन में निकल जाएंगे। आज की इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद। भगवान करे आप सभी का समय शुभ रहे।